हेलो गाइस, तो आप लोगों की काफ़ी रिक्वेस्ट के बाद हमने ये फैसला लिया कि हम आपको बताएँ कि फॉर्म को फिल कैसे करना है। CUET PG 2024 के फॉर्म को हमें फिल कैसे करना है। तो सिंपली हम गूगल पे जाएँगे, हम यहाँ पे सर्च करेंगे CUET PG 2024 form और सर्च करेंगे। सर्च करने के साथ ही हमारा जो वेबसाइट है वो हमें मिल जाएगा। थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करते ही आपको मिलेगा samarth dot A C dot in. मैं इसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा ताकि आप लोगों को सीधा एक्सेस करने को मिल जाए। तो हम जैसे CUET PG के इस लिंक पे क्लिक करेंगे तो हमारे पास ये खुल जाएगा। मैं पहले ही आपको बता दूँ, ये पीजी के लिए है, ये यूजी वाले बच्चों का CUET का नहीं है, ये पीजी के पीजी का वेबसाइट है, ठीक है। तो इसमें हमको सबसे पहले क्या कर लेना है कि हम सिंपली चले जाएँगे यहाँ पे रजिस्टर ऑप्शन पे। हमें यहाँ पे आगे पीछे कुछ नहीं करना, हमें चले जाना रजिस्टर ऑप्शन पे और रजिस्टर ऑप्शन पे पहले क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के साथ ही हमारे पास एक ऐसा पेज खुल जाएगा जिसमें हमें कुछ नहीं करना है, ये बस फॉर्मेलिटीज है बताई हुई है कि कैसे क्या करना है। तो बेसिकली किसी भी फॉर्म को भरने के तीन स्टेप होते हैं। पहला होता है रजिस्ट्रेशन, दूसरा होता है उसका एप्लीकेशन फॉर्म भरना और तीसरा होता है पेमेंट। तो आप जैसे रजिस्टर पे क्लिक करोगे तो आपको कुछ नहीं करना, आपको स्क्रॉल डाउन करना है। यहाँ पे एक बात मैं आपको बता दूँ कि जो जनरल कैटेगरी के बच्चे हैं उनको 1200 की फीस देनी है, जो ओबीसी या फिर ईडब्ल्यूएस से हैं उनको 1000, SC, ST and third gender यानी कि ट्रांसजेंडर्स की भी बात यहाँ पे की गई है तो उनको 900 रुपीज़ देना है और पीवीडब्ल्यूडी को 800 रुपीज़ देना है। जो फीस है वो पिछले साल से बढ़ा दी गई है और ये सब बस बेसिक फॉर्मेलिटीज़ हैं। यहाँ पे आपको अपना टाइम ज़्यादा वेस्ट नहीं करना, नीचे आ जाना है बिल्कुल। और नीचे आके ये जो ग्रीन वाला बटन है क्लिक here to proceed, इसे क्लिक करने से पहले आपको सिंपल इस छोटे से बॉक्स को टिक कर देना है कि I have downloaded the information bulletin of CUET PG। ये छोटा सा एक बेसिक सा प्रोटोकॉल होता है, इसको टिक कर दीजिए और इसे क्लिक कर लीजिए यहाँ पे। तो ये आपका खुल जाएगा रजिस्ट्रेशन फॉर्म, आप देख सकते हैं। तो रजिस्ट्रेशन फॉर्म में आपको जो भी डेटा भरना है ध्यान रखिएगा, candidate name, father name, mother name, जो भी आपकी स्पेलिंग होगी वो इक्विवेलेंट किसके होगी, टेंथ के मार्कशीट के। जो भी आपका टेंथ का सर्टिफिकेट होगा उसके इक्विवेलेंट यहाँ पे आपको नाम की स्पेलिंग डालनी है। तो बेसिक है वही, ये पहले हम ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन के लिए अप्लाई कर रहे हैं, उसके बाद ऑनलाइन एप्लीकेशन भरेंगे, फिर एग्जामिनेशन फी भरेंगे। जैसे कोई भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम या किसी भी एग्जाम का फॉर्म भरते हैं तो यही प्रोसीजर होता है। तो ठीक है, इनको भरने के बाद यहाँ पे हम candidates name, father name, mother name, guardian name, candidate के date of birth, gender, nationality, identity type और वैलिड आइडेंटिफिकेशन नंबर भर देंगे। ये वैलिड आइडेंटिफिकेशन नंबर आपका वो हो जाएगा, जैसे आप यहाँ पे आइडेंटिटी टाइप पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपसे पूछ लिया जाएगा कि पैन कार्ड, आई कार्ड किस चीज को आप दे रहे हैं।
अगर यहाँ पे आप राशन कार्ड की फ़ोटो डाल, अगर राशन कार्ड को सिलेक्ट करते हैं तो यहाँ पे राशन कार्ड की वैलिडिटी नंबर डालनी है। अगर आप लोग यहाँ पे वोटर आईडी कर रहे हैं तो वोटर आईडी में जो आपको स्पेशल नंबर दिया होता है वो डालना है। तो इस नंबर को डालने के बाद आप स्क्रॉल डाउन करिए, यहाँ पे अपना प्रेजेंट एड्रेस लिखिए। अगर आपका प्रेजेंट और परमानेंट एड्रेस सेम है तो इसे टिक कर दीजिएगा तो ऊपर का जो डेटा है वो नीचे कॉपी हो जाएगा अपने आप। उसके बाद आपको कुछ नहीं करना, आपको अपना पासवर्ड सेट करना है यहाँ पे और यहाँ पे सिक्योरिटी क्वेश्चन पूछा जाएगा। उसमें से किसी भी एक पे क्लिक करके, जैसे what is the name of your first school तो यहाँ पे आप अपने स्कूल का नाम लिख दीजिए और वो ऐसे डॉट्स में आ जाएगा और ये आपका सेव हो जाएगा। उसके बाद नीचे आना है, यहाँ पे एक कैप्चा दिया होगा, इस कैप्चा को क्लियर कर दीजिए नीचे लिख के और जैसे आप कैप्चा को लिख देंगे, नीचे आपको सबमिट पे क्लिक कर देना है। तो आप यहाँ पे रजिस्टर दबाने से पहले अपने सारे डेटा को फिल ज़रूर कर लेना और सारे डेटा को ढंग से फिल कर लेना। जब एक बार सारा डेटा फिल हो जाएगा और आप अपना पासवर्ड वगैरह सब सेट कर दोगे नीचे तो बेसिकली आपको कुछ नहीं करना, आपको सबमिट पे क्लिक करना है। सबमिट पे क्लिक करते ही आपका दूसरा पेज खुल जाएगा, जिसमें आपने जो प्रीवियस पेज पे जो जो डेटा डाला था ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन फॉर्म में, वो सारा आपके पास शो हो जाएगा। तो इस डेटा को एक एक करके अच्छे से चेक कर लीजिएगा, क्योंकि बाद में करेक्शन विंडो के आने के बाद इसमें चेंज करने का झंझट बहुत बड़ा होता है। तो जब आप ये सारा चेक कर दोगे तो नीचे आपसे पूछा जाएगा कि kindly verify all the particulars listed below carefully and ensure you have filled correct information, यानी आपने ऊपर जो भी भरा है सब करेक्ट भरा है। तो आप माई नेम पे टिक कर दीजिए, फादर नेम पे टिक कर दीजिए, email address, present address, date of birth, mother name, mobile, permanent address पे टिक करके यहाँ पे टिक कर दीजिए कि आई हेयर बाय डिक्लेयर। ये बस फॉर्मेलिटी है कि जो भी आपने ऊपर लिखा है सब सही सही लिखा है, गलत नहीं लिखा। अगर कुछ गलत है तो आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी। इसीलिए बार बार मैं कह रहा हूँ कि ऊपर जो भी डेटा आपने लिखा है उसे बार बार थॉरली चेक कर लें। तो थॉरली चेक करने के बाद जैसे आप यहाँ पे टिक कर देंगे, submit and send OTP to mobile, जो भी आपका रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर होगा वहां पे ओटीपी को भेज दिया जाएगा। ठीक है, अब आपको क्या करना है, जब आप इस पे सब पे टिक कर देंगे और ओटीपी पे भेज देंगे तो रिव्यू पेज पे एंटर ओटीपी का ऑप्शन आएगा, आपको अपना ओटीपी डाल देना है। ठीक है, जैसे ऐसे पेज खुलेगा सिक्योरिटी क्वेश्चन पे, तो यहाँ पे वन टाइम पासवर्ड आपको डाल देना पड़ेगा। जैसे आप वन टाइम पासवर्ड अपना डाल के सबमिट कर देंगे तो आपका एप्लीकेशन फॉर्म का वो खुल जाएगा। तो आपको एप्लीकेशन फॉर्म में अब कैसे आना है, अब बात उसकी करते हैं। तो एप्लीकेशन फॉर्म में कैसे आना है अब एक बार देख लेते हैं हम। तो हमें कुछ नहीं करना, जो भी हमारा वहाँ पे एप्लीकेशन नंबर आएगा तो हमें उसी होम पेज पे आ जाना है वापस CUET के, और यहाँ पे आके क्लिक करना है अब साइन इन पे।
अब हमारा जो एप्लीकेशन नंबर है उसे हम यहाँ पे डाल देंगे जो हमें जस्ट अभी मिला है। उसके बाद हम डाल देंगे पासवर्ड यहाँ का। पासवर्ड पे हम जैसे अपना पासवर्ड यहाँ पे लिख देंगे, नीचे हमें डालना है हमारा सिक्योरिटी पिन जो कि यहाँ पे कैप्चा बनाएगा। फिर हमें डाल देना है लॉगिन पे। जैसे हम लॉगिन करेंगे उसके बाद सीधा हमारा एप्लीकेशन फॉर्म ऐसे खुल जाएगा। तो आपको कुछ नहीं करना है, अपने एप्लीकेशन फॉर्म के डिटेल्स को भरना है। सबसे पहले यहाँ पे कैंडिडेट का नाम, कैंडिडेट का date of birth, gender, nationality, जो भी चीज़ें इनको फिल कर देना है आगे तक। उसके बाद फादर क्वालिफिकेशन वगैरह, उसके बाद एनुअल या फैमिली इनकम, जितने भी आप ये चीज़ें आपसे पूछी जाए वो सारा डालना है। उसके बाद अगर इनको भरते हुए आपको कोई भी दिक्कत आए तो आप कमेंट बॉक्स में मुझसे पूछ सकते हैं, I will personally personally help you. Okay, उसके बाद आपको यहाँ पे अपना प्रेजेंट एड्रेस एक बार चेक कर लेना है। अगर सेम है तो उसको फिर से टिक कर देना, वो आपका परमानेंट एड्रेस बन जाएगा। अब उसको स्क्रॉल करते हैं तो अब आते हैं हम अपने सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट पे। यहाँ पे आपसे कोटा एंड कैटेगरी के बारे में पूछा जा रहा है। ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है क्योंकि यहाँ पे आप जो भी भरोगे उसके दो चीज़ें होंगी। उसका आपको फर्दर एक तो प्रूफ देना पड़ेगा आपका सर्टिफिकेट, दूसरा इसके थ्रू आपको मिलेगा आपका कोटा या फिर रिजर्वेशन। तो इन सबको ढंग से भरना बहुत ज़रूरी है। अगर आप बिलो पॉवर्टी लाइन है, कश्मीरी माइग्रेंट है, डिफेंस पर्सनल वार्ड या एक्स सर्विसमैन के बच्चे हैं, या फिर क्लेम फॉर एनसीसी कोटा है, या फिर क्लेम फॉर स्पोर्ट्स कोटा है, इनमें से कोई से भी अगर आप हैं तो उस कोटा एंड कैटेगरी को ध्यान से भरना, क्योंकि यही आगे जाके आपको रिजर्वेशन के ऑप्शन देगा। उसको फिर हमें सेव कर लेना है। सेव करने के बाद हमारा दूसरा पेज खुल जाएगा जिसमें हमें कुछ नहीं करना है, हमें अपना सारा डिटेल एक बार यहाँ पे भर देना है। उसके बाद हमें बताने कि अगर हमारी कोई फिजिकल डिसेबिलिटी है तो अपने सारे डिसेबिलिटी कोटा येस या नो की तरफ फिल करना है कि आपको स्क्राइब की जरूरत है। स्क्राइब का मतलब होता है आपकी जगह पर कोई आपके साथ बैठ के आपका पेपर देगा। तो अगर आपको कोई फिजिकल कैपेबिलिटी है या फिर कोई भी अगर आपकी ऐसी नीड है जिसकी वजह से आप नहीं कर पा रहे तो आपको स्क्राइब भी प्रोवाइड किया जाएगा। उसको भरने के बाद अगर आपको ये आगे के सारे इन्फॉर्मेशन भरनी है, सब इंफॉर्मेशन भरने के बाद दोबारा से प्रेजेंट एड्रेस, परमानेंट एड्रेस पूछा जाएगा। फिर से कोटा के बारे में बात हुई होगी, अगर आपने इनमें से किसी पे भी येस करा होगा तो बाकी की इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे एज इट इज भरनी पड़ेगी। उसके बाद आपको प्रोसीड टू नेक्स्ट सेक्शन में जाना है। मैं बार बार फिर कह रहा हूँ, कोटा वाला फॉर्म आराम से भरिएगा, फॉर्म को टाइम दीजिएगा क्योंकि कोटा से ही आपको रिजर्वेशन मिलेगा। इन सबको आराम से एक एक करके भरना है। तो जैसे आप प्रोसीड टू नेक्स्ट सेक्शन पर क्लिक करेंगे तो आपका एप्लीकेशन फॉर्म का एजुकेशन एंड डिटेल वाला पेज खुल जाएगा। एजुकेशन डिटेल्स में आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ पे आपको टेंथ से रिलेटेड चीज़ें पूछी गई हैं, आपको टेंथ से रिलेटेड डेटा इसमें डालना है। उसके बाद ट्वेल्थ की चीज़ें पूछी गई है, ट्वेल्थ से रिलेटेड चीज़ें आपको डालनी है। अब ऑब्वियस सी बात है, बात पीजी की हो रही है तो अंडर ग्रेजुएट एजुकेशन डिटेल्स भी मांगी जाएंगी, तो उसे यहाँ पे दे देना है। अगर आप अभी भी लास्ट सेमेस्टर में हैं, अगर आप लोग का, का अगर आप लोगों का बी एल एल बी या फिर एल एल बी कंप्लीट नहीं हुआ है, you are still appearing for CUET, तो भी आपको यहाँ पे वो सिलेक्ट करना है जिसमें आपका लिखा हुआ होगा कि यू आर कंप्लीटिंग और परस्यूइंग। उस पर क्लिक कर दीजिएगा, अपना जो ईयर है उस पर टिक कर दीजिएगा। जैसे अगर आपको पासिंग आउट ईयर 2024 है, जो कि होना ही चाहिए वरना आप एलिजिबल नहीं है, तो 2024 पे क्लिक कर दीजिएगा, तो सो ऑन होता रहेगा। करेक्ट है। तो उसके बाद ये सारा भरने के बाद आपको कुछ नहीं करना, आपको यहाँ पे सेव दबाना है। बाद आपकी जो डिटेल्स हैं वो आपको शो हो जाएंगी। तो ये आपकी टेंथ की डिटेल शो होंगी, फिर ट्वेल्थ की, फिर अंडर ग्रेजुएट की। तो आपको कुछ नहीं करना, आपको बस प्रोसीड टू नेक्स्ट सेक्शन जो नीचे ऐसे बनाएगा राइट हैंड कॉर्नर पे, इस पर दोबारा से क्लिक कर देना है। अगला जो पेज है वो है एग्जामिनेशन सेंटर सिलेक्शन। इसमें आपको कुछ नहीं करना, आप जहाँ पे भी अपना एग्जाम भरना चाहते हैं, जहाँ पे भी आप अपना एग्जाम देना चाहते हैं, उन सिटी को सिलेक्ट कर लीजिए, उस स्टेट को सिलेक्ट कर लीजिए। ट्राई करिए कि जितना घर से पास हो उसी को सिलेक्ट करिए, क्योंकि CUET के सेंटर बहुत दूर दूर पड़ते हैं। तो उसे करने के बाद हम सेव कर देंगे। सेव करने के तुरंत बाद हमारा सिटी प्रेफरेंस यहाँ पे शो हो जाएगा। हमें अब कुछ नहीं करना, प्रोसीड टू नेक्स्ट सेक्शन पे क्लिक करना है। जैसे हम इस पर क्लिक करेंगे तो उसके बाद हमारा अगला आ जाएगा जो कि है application form university programme selection. इस पेज पे आपको एप्लीकेशन फॉर्म यानी कि अपना प्रोग्राम सिलेक्शन करना है। तो जो बच्चे LLM करना चाहते हैं वो बच्चे COQP14 डालें और बाकी जितने भी अदर स्टूडेंट जिस चीज़ के लिए भर रहे हैं वो अपने हिसाब से इधर अपना प्रोग्राम नेम डाल सकते हैं। करेक्ट है। उसके बाद हम इसको जैसे सिलेक्ट कर लेंगे उसके बाद हम नीचे आ जाएंगे। तो जैसे यहाँ पे इन्होंने यूनिवर्सिटी सिलेक्ट कर लिया और नीचे हमें इसके सब्जेक्ट सिलेक्ट करने हैं कि कौन कौन से प्रोग्राम के लिए हम करना चाहते हैं। जैसे यहाँ पे LLM है तो COQP14, तो जैसे इधर आ गया है, तो हमें उसको ऐड कर लेना है। जो भी प्रोग्राम हम करना चाहते हैं और जो हटाना चाहते हैं वो यहाँ से रिमूव कर सकते हैं, ऐड और रिमूव। उसके बाद हमें कुछ नहीं करना, फिर हमें आगे आ जाना है जिसमें हमें ये ऐसे एक शो हो जाएगा कि आपने इस, इस यूनिवर्सिटी का वो करा है। उसके बाद आपको प्रोसीड टू नेक्स्ट सेक्शन पे चले जाना है। करेक्ट है। उसके बाद आपके जो टेस्ट पेपर है, जहाँ तक कि मुझे पता है अगर LLM है मोस्टली बच्चों का तो COQP14 LLM का ऐसे ही होगा जो कि आपके यहाँ पे शो हो जाएगा। उसके बाद आपको कुछ नहीं करना है, आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। ये जो नीचे आपका आ रहा है एग्जामिनेशन में भी conducted multiple days in two shift, तो अगर आप मोर देन एक एग्जाम में पार्ट ले रहे हैं तो आप यहाँ पे क्लिक करके अपना एग्जाम का वो भी देख सकते हैं कि अगर दो शिफ्ट में हो रहा है तो आपका कहीं एक दूसरे के ऊपर क्रॉस ना हो जाए एग्जाम। पर बेसिकली video LLM स्टूडेंट्स के लिए है, तो आपको पता है आपको COQP14 पे ही क्लिक करना है, वो आपका टेस्ट पेपर सब्जेक्ट वन होगा, वो यहाँ पे आ जाएगा। करेक्ट है। उसके बाद हम जैसे आगे बढ़ेंगे हमें हमारे सारा इन्फॉर्मेशन ऐसे शो हो जाएगा।
कि हमारा जो टेस्ट सब्जेक्ट है वो LLM है और मीडियम ऑफ पेपर यहाँ पे शो हो जाएगा। उसके बाद कुछ नहीं करना, प्रोसीड नेक्स्ट करना है। प्रोसीड नेक्स्ट करने के बाद दोबारा से प्रोसीड नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे आपकी डिटेल्स आएंगी, बार बार अपना कोड चेक कर लीजिएगा। सी ओ क्यू पी फोर्टीन ये LLM के स्टूडेंट्स का कोड है। प्रोसीड टू नेक्स्ट सेक्शन पे क्लिक करते ही आपसे आपके डॉक्यूमेंट्स मांगने की प्रक्रिया को चालू कर दिया जाएगा। तो अब आते हैं हम सबसे ट्रिकी पार्ट पर, अपलोडिंग डॉक्यूमेंट्स, जिसमें बच्चों को सबसे ज़्यादा दिक्कत का सामना करना पड़ता है, बट ट्रस्ट मी बहुत आसान है। तो इधर जो बोला गया है कि file size of photo must be within ten K B to two hundred K B limit, यानी जो भी फोटो आप डालोगे अपनी, उसका जो स्टोरेज है वो 10 से 20 के, 10 से 200 के बी तक का ही होना चाहिए, उससे बड़ा नहीं होना चाहिए। पर अब आप लोग कहोगे कि आजकल के फ़ोन या फिर किसी भी कैमरे में इस पर्टिकुलर रेजोल्यूशन की फ़ोटो नहीं होती, तो उसका भी उपाय मैं आपको अभी बताने जा रहा हूँ। तो देखिए, आपके जो भी इमेज है उनका साइज़ कम करने के लिए ये वेबसाइट काफ़ी यूज़फुल है। आपको कुछ नहीं करना, रिड्यूस images डॉट कॉम पे आ जाना है। इसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। तो जैसे आप रिड्यूस images डॉट कॉम पे आएंगे, आपको सिलेक्ट इमेज पे क्लिक करना है। अपना जो भी इमेज है जो कि 200 के बी से बड़ा का है उसे सिलेक्ट कर लेना है यहाँ पे। तो अब हम क्या करेंगे, सिलेक्टेड इमेज का साइज यहाँ पे कम करेंगे। तो हम जैसे कि इसे 90 करके एक बार देखते हैं, जितना रेजोल्यूशन बढ़ाएंगे उतना साइज बड़ा रहेगा। तो रिसाइज करते हैं, तो जो इमेज बनी है वो अब 384 के बी की है, जो कि अभी भी बड़ा है। तो हमें क्या करना है, हम वापस से ऊपर जाएंगे, इस क्वालिटी को कम करके 70 करेंगे। हम दोबारा से रिसाइज दबाएंगे। अब जो इमेज है वो 194.6 के बी की हो चुकी है, यानी कि 10 से 200 के बी तक के बीच की। तो अब हम इसको डाउनलोड कर लेंगे, तो ये डाउनलोड हो जाएगा। अब जो डाउनलोडेड फ़ोटो है वो 195 के बी की है, यानी उसे आप अब अपलोड कर सकते हैं। तो इसी तरह हमें अपने सिग्नेचर का भी जो साइज़ है वो भी इसी के मेथड के थ्रू कम ज़्यादा कर लेना है। क्वालिटी आप यहाँ पे जितना डालते रहोगे उसके बाद रिसाइज दबाते रहोगे। जैसे आप आपने 40 डाल दिया तो रिसाइज दबाते ही नीचे का साइज 111 के बी का हो जाएगा, ये फाइल और छोटा हो जाएगा। तो जो भी आपकी साइज रिक्वायरमेंट है, जो भी आपके फॉर्म में साइज रिक्वायरमेंट दिया गया है, उसके हिसाब से आप यहाँ पे इसे रिसाइज करते रहिए और डाउनलोड करते रहिए। डाउनलोड सेव करिए। तो इस तरीके से आपका जो भी पर्टिकुलर सिग्नेचर है, फोटो है, वो आप रिसाइज कर सकते हैं। तो अब आपने अपने फोटोज को रिसाइज कर लिया है, तो एक एक करके सिलेक्ट फाइल करिए, उनको डाल दीजिए। याद कर, याद रखिएगा जो भी फॉर्मेट है जेपीजी और जेपीईजी के फॉर्मेट्स में ही अपलोड होगा। तो जेपीजी और जेपीईजी के फॉर्मेट्स में आप इन दोनों को अपलोड करिए। उसके बाद जो टेंथ का सर्टिफिकेट है वो आपको पीडीएफ फॉर्म में सबमिट करना पड़ेगा। तो सिग्नेचर का जो साइज़ है वो चार के बी से तीस के बी तक का रहेगा और जो फोटो का साइज़ है दस से दो सौ तक का रहेगा। साइज रिड्यूसर डॉट कॉम से आप जाइए और अपने हिसाब से उनके साइजेस को चेंज करिए और यहाँ पे अपलोड कर दीजिए। बहुत ईजी स्टेप है, मैंने आपको दिखा दिया।
अब इसके बाद आपसे बोला जाएगा कि अपना एप्लीकेशन फॉर्म जो आपने भरा है उसे एक बार चेक कर लिया जाए। तो इस सारी चीज़ों को आपको चेक कर लेना है, candidate name, father name, mother name, जो भी यहाँ पे जितनी भी चीज़ें हैं उनको चेक करने के बाद, आपके एप्लीकेशन फॉर्म को चेक करने के बाद जब आपकी सारी चीज़ें अपलोड हो हो चुकी है, इसको अच्छे से गो थ्रू करिए। उसके बाद ये तीनों चीज़ें जब आपने अपलोड कर ली, यहाँ पे आप व्यू करेंगे तो आपको ये भी शो हो जाएंगे यहाँ पे एक एक बार। तो इन सारी चीज़ों को गो थ्रू करिए। उसके बाद यहाँ पे आपका अमाउंट आ जाएगा कि आपको पे कितना करना है। तो अब हम इसके थर्ड प्रोसीजर पे आ चुके हैं, एप्लीकेशन भरा जा चुका है। अब हमें नीचे इन सभी चीज़ों पे टिक करना है। टिक करने के बाद ये जितने भी है ये वही डेटा है जो आपने ऊपर भरा था, उसी का ये सारा चेक करते हुए आपको टिक कर देना है। तो देखिए जब आप सब इस चीज़ पे टिक कर देंगे, सारे पॉइंट्स पे टिक कर देंगे और जैसे आप प्रोसीड कर जाएंगे तब आपका खुल जाएगा पेमेंट वाला विंडो। तो अब आपको कुछ नहीं करना, बस अपना एग्जामिनेशन फ़ी जो है उसे पे करना है, कंटिन्यू एप्लीकेशन फॉर्म पे क्लिक करना है। जो यहाँ पे लिखा आ रहा है जो आपका एप्लीकेशन नंबर जो अभी तक नहीं सबमिट किया गया है वो तभी सबमिट होगा जब आप फीस को पे कर देंगे। जो भी आपकी फीस थी उसको पे करने के बाद आपका एप्लीकेशन ले लिया जाएगा। तो ये था हमारा CUET PG का फॉर्म कैसे भरना है उस रिगार्डिंग। आपको और कोई भी फॉर्म से रिलेटेड डाउट हो तो आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं।
और आज रात हम आ रहे हैं Unacademy पे सात बजे लाइव आप सबके लिए Jurisprudence की एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्लास को लेकर। तो don't forget to be joining us at seven P M sharp tonight. और CUET से भी रिलेटेड कोई भी डाउट हो तो आप हम लोगों से पूछ सकते हैं। Thank you for watching this video, and again if you have any doubt you can contact us on our Instagram as well as on our email address which is given in the description. Thank you. आज मिलते हैं। हरे कृष्णा।